जो पुलवामा करवा सकते हैं वे कुछ भी करवा सकते हैं। उनके लिए अच्छा ये होगा कि अभी चले जाएं, 2024 में हार कर जाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ये शब्द हमारे नहीं हैं, भाजपा नेता सत्यपाल मलिक के हैं।
मुझे ये डर है कि ये कहीं कोई खुराफात ना करा दें, जैसे राम मंदिर पे कोई <clears throat> विस्फोट करा दें, किसी बीजेपी के आदमी को मरवा दें, इम्पोर्टेंट को, ऐसे काम करा सकते हैं। He is capable of that. जो पुलवामा करा सकता है वो कुछ भी करा सकता है। उनके लिए बेस्ट है अगर वो अभी छोड़ जाएं, इस चुनाव में हिस्सेदारी ना करें। हार के जाएंगे तो क्या बहुत अच्छा रहेगा। मैं ये गारंटी करता हूं आपको कि 2024 में ये कामयाब नहीं होंगे।
ऐसा पहली बार नहीं है कि सत्यपाल मलिक ने खुलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की खिलाफत की हो। सत्यपाल मलिक के तरकश में ऐसे कई बयान हैं जो रह रहकर भाजपा को चुभते रहते हैं। इस सिलसिले की शुरुआत हुई थी 2019 में चुनावों से ठीक पहले हुए पुलवामा आतंकवादी हमले से। उस समय सत्यपाल मलिक जम्मू कश्मीर के गवर्नर हुआ करते थे और 2023 में करण थापर को दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हमारे पास इस हमले की इंटेलिजेंस थी, सुरक्षा में हुई चूक के कारण ये दुर्घटना हुई। इसके बाद एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ कि जब वे उस पद पर मौजूद थे तभी सत्यपाल मलिक ने यह सवाल क्यों नहीं उठाए, लेकिन ये सवाल उठाए गए थे। 2019 में ही एक मीडिया चैनल को दिए गए अपने बयान में वो कहते हैं कि उस समय की इंटेलिजेंस के मुताबिक हमारी सुरक्षा फोर्सेस पर खतरे का साया मंडरा रहा था, लेकिन सुरक्षा में हुई चूक के कारण यह घटना घटित हुई है।
इंटेलिजेंस को जानकारी थी, इंटेलिजेंस ने बताया था, लेकिन फेल्योर हुई हमारी जो हाईवे का चेकिंग था, एक एक्सप्लोसिव से भरी हुई गाड़ी हाईवे पे घूम रही है और हम उसको ट्रेस नहीं कर पा रहे हैं, वहां हमारी गलती हुई। दूसरे, इतना बड़ा कॉन्वॉय लेके नहीं निकला जाता है, जब आप सड़कों से गुजरते हैं तो आपकी गाड़ी की स्पीड ज्यादा होनी चाहिए, तब आईईडी नहीं कामयाब होती है। अगर स्लो चल रहे हैं तो आईईडी कामयाब होती है। तो कई चीजें थी जो हमारे लेवल पे गड़बड़ हुई है।
बार बार यह सवाल दोहराया जाता रहा कि पद पर रहते हुए सत्यपाल मलिक क्यों यह सवाल नहीं उठा रहे थे, क्या उन्हें पद चले जाने का डर सता रहा था। इस सवाल पर साफ जवाब देते हुए उन्होंने पहलवानों के प्रदर्शन में शामिल होते हुए इस सवाल का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैं तब भी यही बात कह रहा था और आज भी उन्हीं बयानों पर अडिग खड़ा हूं। सत्यपाल मलिक ने दिल्ली में चल रहे पहलवानों के प्रदर्शन का भी खुलकर समर्थन किया और लगातार ऐसे बयान दिए जो भाजपा को खासा पसंद नहीं आ रहे थे। वे कह रहे थे कि खुद भाजपा बृजभूषण शरण सिंह को बचाने की कोशिश कर रही है और इसीलिए कोई कार्रवाई नहीं होने दे रही है, और यही कारण है कि बृजभूषण शरण सिंह इतने गंभीर इल्जाम लगने के बाद भी अपने पद पर बने हुए हैं।
वक्त था किसान आंदोलन का। उस वक्त भी सत्यपाल मलिक लगातार सरकार की आलोचनाएं कर रहे थे और कह रहे थे कि जो किसान बिल लाए गए हैं सरकार की तरफ से, वे सरकार के लिए बहुत हानिकारक हैं और किसानों के लिए ये जहर का काम करेंगे, सरकार को ये बिल वापस ले लेने चाहिए। और हुआ भी ऐसा ही। पंजाब और उत्तर प्रदेश के चुनावों से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टीवी पर प्रकट होते हैं और कहते हैं कि हमसे गलती हो गई कि हम आपको अपनी बात समझा नहीं पाए और तीनों किसान कानून वापस ले लिए गए। सत्यपाल मलिक ने विपक्षी नेताओं पर चल रही ईडी सीबीआई की कार्रवाइयों पर भी खुलकर अपने बयान रखे, खुलकर अपने विचार रखे। जब आरएलडी अध्यक्ष जयंत चौधरी पर ईडी की कार्रवाई शुरू हुई तो उन्होंने ट्वीट किया, कहा कि ईडी सीबीआई से जयंत नहीं डरने वाले हैं और वे भाजपा में शामिल नहीं होंगे, मेरी उनसे बात हुई है। और अब लगातार सत्यपाल मलिक ये बात कह रहे हैं कि 2024 में भाजपा सत्ता में वापस नहीं आने वाली है। वे तंज कसते हुए एक ट्वीट करते हैं। वे छाती पीट कर कहते थे कि एक अकेला सब पर भारी है, आज वही कई क्षेत्रीय दलों से गठबंधन करने पर मजबूर हो गए हैं। यह ट्वीट उनका तब आया जब एनडीए की बैठक हुई और लगभग 30 से अधिक क्षेत्रीय दलों से गठबंधन किया गया और यह बैठक इंडिया अलायंस के सामने आने के ठीक बाद हुई थी। सत्यपाल मलिक इस वक्त किसानों का भी खुल के समर्थन करते हुए नजर आते हैं और सरकार पर तंज कसते हुए एक शेर कहते हैं, न दामन पे कोई छींट, न खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करते हो या कमाल करते हो।
खंजर पे कोई छींट ना कपड़ों पे कोई दाग, तू कत्ल करे है कि करामात करे है।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि भाजपा में रहते हुए सत्यपाल मलिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इतनी आलोचना कर कैसे पा रहे हैं? इसके दो कारण हो सकते हैं। पहला, जब जम्मू कश्मीर का विशेषाधिकार छीना जा रहा था तो उस वक्त सूबे के राज्यपाल खुद सत्यपाल मलिक थे और उनके पास कई ऐसे सवालों के जवाब हो सकते हैं जिन जवाबों के बाहर आने से भाजपा को खासा परेशानी उठानी पड़ सकती है। और दूसरा, जब बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद नीतीश कुमार के साथ भाजपा सरकार बनाती है, तब भी वहां के राज्यपाल सत्यपाल मलिक थे। दोनों ही सूरतों में सत्यपाल मलिक के पास ऐसी बातें हो सकती हैं जो कि ऑफ द रिकॉर्ड हों तो ऑफ द रिकॉर्ड ही रहें, बाहर ना आ पाएं। और बदले में सत्यपाल मलिक को यह लेवरेज दिया जा रहा है कि आप खुलकर आलोचना कर सकते हैं। ये दो ऐसी घटनाएं थी जिसके केंद्र में सत्यपाल मलिक नजर आ रहे थे और इस पूरे मंच का संचालन सत्यपाल मलिक खुद अपनी उंगलियों से कर रहे थे, लेकिन उनकी आलोचना आज सरकार के लिए गले की हड्डी बन चुका है। सत्यपाल मलिक का राजनीतिक करियर लंबा है। पहली बार उत्तर प्रदेश के बागपत से विधायक चुने जाने से लेकर 2012 में भाजपा के उपाध्यक्ष और चार राज्यों के गवर्नर रहने तक सत्यपाल मलिक भाजपा का वो कंधा नजर आते हैं जिस पर बंदूक रखकर भाजपा ने कई बार चलाई है। लेकिन उनके बयान इस वक्त ये इशारा करते हैं कि वे अब उस पार्टी से नाराज हैं, गद्दारी कर चुके हैं। लेकिन ये गद्दारी नहीं है साहब, जुल्म की मुखालिफत है। आपके इस पूरी वीडियो के बारे में क्या विचार हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, और ऐसी ही वीडियो लगातार देखते रहने के लिए the Mooknayak को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपके साथ Dharan, धन्यवाद।